Hello students, welcome to Unlock GS Academy. आज 2 अक्टूबर का एक महत्वपूर्ण दिन है जो कि गांधी जयंती के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। आज के दिन अठारह सौ उनहत्तर में भारत में एक ऐसा व्यक्तित्व अवतरित हुआ जिनके बारे में यदि एक वाक्य में अगर कहना चाहें तो बीसवीं शताब्दी के महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन का यह कथन प्रासंगिक लगता है, जिसमें वे कहते थे कि हज़ार साल बाद आने वाली नस्लें इस बात पर मुश्किल से विश्वास करेंगी कि हाड़ मांस से बना ऐसा कोई व्यक्ति भी धरती पर अवतरित हुआ था। आज हम कोशिश करेंगे कि ऐसे विराट व्यक्तित्व की विचारधारा के कुछ अंश देखें। गांधीवादी विचारधारा की अगर हम बात करें तो यह विचारधारा आदर्शवाद पर नहीं बल्कि व्यवहारिक आदर्शवाद पर जोर देती है। गांधीवादी दर्शन एक दो धारी तलवार के समान था, जिसका उद्देश्य सत्य और अहिंसा के सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति के साथ साथ समाज को एक साथ बदलना था। गांधी जी ने जो विचारधारा का इनके जो प्रेरणा स्रोत रहे वे भगवत गीता, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, बाइबल, गोपाल कृष्ण गोखले जो कि उनके राजनीतिक गुरु थे, टॉलस्टॉय, जॉन रस्किन का प्रभाव उनकी विचारधारा पर रहा। टॉलस्टॉय की जो पुस्तक थी the kingdom of God is within you का महात्मा गांधी पर गहरा प्रभाव था। साथ ही साथ जो रस्किन की जो पुस्तक थी अनटू दिस लास्ट, जिसमें सर्वोदय के सिद्धांत को दिया गया था, उसमें गांधी जी ने उससे उसको ग्रहण किया, साथ ही साथ अपने जीवन में भी उतारा। गांधी जी की विचारधारा की अगर हम केंद्रीय तत्व की बात करें तो उसमें सत्य और अहिंसा केंद्रीय तत्व के रूप में थे, जिसमें अहिंसा के बारे में गांधी जी कहा करते थे कि एक कमज़ोर व्यक्तित्व का व्यक्ति अहिंसा को धारण नहीं कर सकता। अहिंसा का पालन करने के लिए व्यक्ति को साहसपूर्ण होना चाहिए। इसके अलावा सत्याग्रह की भी बात किया करते थे। सत्याग्रह जिसका उपयोग करके आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेज़ों के खिलाफ इन्होंने एक महत्वपूर्ण हथियार के रूप में सत्याग्रह का उपयोग किया। यह एक पद्धति है जिसमें सत्य और अहिंसा का उपयोग किया जाता है और इसमें अहिंसा को एक शक्ति के रूप में उपयोग करके विरोधी हृदय पर विजय प्राप्त की जाती है। दरअसल इसको एक अगर लाइन में हम समझने की कोशिश करें तो ये एक भौतिक शक्ति को नैतिक शक्ति के आगे झुकाने की एक कला है, जिसका उपयोग गांधी जी ने आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेजों के खिलाफ बखूबी किया। इसके अलावा वह स्वराज की बात किया करते थे। इसके अलावा वह सर्वोदय की बात किया करते थे। सर्वोदय का सिद्धांत उन्होंने जॉन रस्किन की बुक अनटू दिस लास्ट से लिया, जिसमें वह सर्वजन कल्याण अर्थात सभी की उन्नति की बात किया करते थे और इस अवधारणा में सभी लोगों की भागीदारी भी वह सुनिश्चित करना चाहते थे। यदि हम जॉन रस्किन की जो शिक्षाएं थीं उसके बारे में देखें तो वो दो कॉन्सेप्ट को बताता है सर्वोदय के तहत। इसमें फर्स्ट में वह कहता है कि व्यक्ति की भलाई सबकी भलाई में निहित है। सेकंड कॉन्सेप्ट में वह बताता है कि एक यदि वकील का कार्य है, एक नाई का कार्य है, एक धोबी का कार्य है, तो सभी के कार्यों का मूल्य बराबर है। अतः जो सभी को जीविकोपार्जन का अधिकार है और सभी के जीविकोपार्जन है वह सम्मानित है।
गांधी इन्हीं सर्वोदय के विचारों से प्रेरित थे और इन्हीं पर बल दिया करते थे। यदि हम सर्वोदय के सिद्धांत को अगर लागू करें तो आज की जो हमारी जो तमाम समस्याएँ हैं, जैसे कि गरीबी, भुखमरी, नक्सलवाद जैसी कुछ समस्याएँ हैं, तो उसका सॉल्यूशन हमें सर्वोदय के सिद्धांत में देखने को मिलता है। जो सर्वोदय का सिद्धांत है, जो उपयोगितावादी सिद्धांत था मिल और बेंथम का, वह उससे विपरीत है, क्योंकि जो उपयोगितावादी सिद्धांत है मिल और बेंथम का, वो अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख की बात करता है, जबकि जो सर्वोदय सिद्धांत था सभी के सुख की बात करता है। इसके अलावा गांधी जी स्वराज की बात किया करते थे, जिसमें वह बात करते थे कि सौ का सौ पर शासन, जिसमें जो कि नैतिक बल से संचालित होंगे, और इसी के आधार पर वे एक स्टेटलेस सोसाइटी की बात किया करते थे, जिसमें वह कहते थे कि अगर प्रत्येक व्यक्ति अपने सौ के आधार पर काम करेगा तो ऐसे समाज में पुलिस की कोई आवश्यकता नहीं होगी, स्टेट की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इसके अलावा आर्थिक सिद्धांत के रूप में उन्होंने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया, जिसमें उन्होंने ट्रस्टीशिप सिद्धांत के तहत उन्होंने कहा कि जो निजी उद्यम है उसका जो स्वामित्व निजी होते हुए भी उसके जो स्वामी हैं उसे सार्वजनिक उपभोग के लिए सुलभ कराएँ, साथ ही साथ उसका जो मालिक है वो संपत्ति का अपने आप को संरक्षक समझे, उसका ट्रस्टी समझे, ना कि उसका मालिक समझे। और जो संपत्ति से जो उत्पादन हो रहा है उस उत्पा-, उसको उत्पादकों के बीच वितरित किया जाए और जो उत्पादन का जो लाभ है केवल स्वामी तक ना रहे बल्कि सभी उत्पादकों को उसका लाभ मिलना चाहिए। साथ ही साथ इस सिद्धांत के माध्यम से गांधी जी ने जो मालिक और मजदूर का जो संघर्ष की बात जो मार्क्स करता है उसके विपरीत मालिक मजदूर के सहयोग की उन्होंने बात की। साथ ही साथ गांधी जी उनकी पुस्तक आई थी 1909 में हिंद स्वराज, जिसमें वे औद्योगिकीकरण की आलोचना करते हैं। औद्योगिकीकरण की आलोचना करते हुए वे लघु देश के लघु एवं कुटीर उद्योगों को बढ़ाने की बात करते हैं, क्योंकि उस समय जो अधिकांश आबादी थी वह गाँव में बसती थी और गाँव में बसने के कारण उनका जो जीविकोपार्जन के साधन थे वह लघु एवं कुटीर उद्योगों पर निर्भर थे और आधुनिकीकरण जो उद्योग आ रहे थे उसके कारण से वह लघु एवं कुटीर उद्योग पिछड़ रहा था, जिसके कारण से अधिकांश जनसंख्या गरीब हो रही थी। तो इसलिए वह लघु एवं कुटीर उद्योगों पर जोर देने की बात करते हैं। इसके अलावा वे स्वदेशी की बात करते हैं, जो ये चरखा है एक स्वदेशी का प्रतीक है। आज़ादी की लड़ाई के दौरान जब वह आंदोलन के बीच में जब वह रचनात्मक कार्य में वह चरखा चरखा चलाकर सूत काटते थे, जो कि अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई में एक महत्वपूर्ण माध्यम बना। और एक स्वदेशी की अवधारणा आज भी हम देख सकते हैं, जैसे हम बात कर लें अब मेक इन इंडिया प्रोग्राम हो जिसमें हम उत्पादन के माध्यमों को बढ़ाने की बात करते हैं, चाहे हम वोकल फॉर लोकल की बात करें, चाहे आत्मनिर्भर भारत योजना की बात करें, तो ये स्वदेशी पर जोर देने की जो गांधी जी की जो संकल्पना थी वह आज भी प्रासंगिक दिखाई पड़ती है।
इसके बाद हम बात कर लेते हैं गांधी जी ने सात घनघोर पाप बताए हैं, जो कि उनकी विचारधारा का ही एक अंग है, जिसमें वह बात करते हैं कि काम के बिना धन अगर कोई अर्जित करता है तो वह एक पाप है। इसमें वह कहा करते थे कि अगर कोई व्यक्ति काम के बिना अगर धन अर्जित करता है तो उससे उसकी साधन की पवित्रता नष्ट हो जाती है, जो कि बढ़ावा देती है भ्रष्टाचार को और आर्थिक शोषण को। सेकंड पाप वो बताते हैं कि अंतरात्मा के बिना अगर कोई सुख है तो वह पाप है। वह कहा करते थे कि जो सुख की चाह है उस पर विवेक का अंकुश होना चाहिए। यदि उस पर अंकुश नहीं लगता तो क्या होता है कि जो दैहिक सुख जैसे जो निम्न स्तरीय सुख हैं उसकी समाज में अधिकता हो जाएगी और जो त्याग और परोपकार जैसे उच्च स्तरीय सुख हैं वह समाज के अंदर से समाप्त हो जाएँगे। तीसरे में अगर वो बात करते थे मानवता के बिना विज्ञान की, जिसके अंतर्गत जो विज्ञान एक सापेक्ष साधन है जिसको या तो हम समाज की भलाई के लिए यूज़ कर सकते हैं या समाज के विनाश के लिए यूज़ कर सकते हैं। समाज के भलाई के रूप में जैसे हम उससे मेडिसिन तैयार कर सकते हैं और भी कई तरीके के उसमें उपयोग किया जा सकता है। दूसरी ओर हम उसका उपयोग एक विध्वंसकारी हथियारों के रूप में कर सकते हैं, जैसे कि अभी रूस और यूक्रेन के बीच में हम विज्ञान का एक मिसयूज़ देख रहे हैं। इसमें जो मानवता ह्यूमैनिटी के बिना अगर विज्ञान होगा तो इस तरीके की स्थिति पैदा होगी, तो इसलिए ये इसको भी एक पाप मानते हैं। इसके अलावा एक चरित्र के बिना ज्ञान की बात करते हैं, वह भी उसको एक पाप के रूप में देखते हैं। यदि कोई व्यक्ति के पास ज्ञान है, जैसे कि बिन लादेन था, एक अच्छा इंजीनियर था, लेकिन उसने किस तरीके की गतिविधि की, आतंकवादी गतिविधियों में वह संलिप्त रहा, तो इस तरीके का अगर व्यक्ति के पास चरित्र नहीं है तो उसके ज्ञान का कोई मतलब नहीं है और वह समाज के लिए एक तरीके से घातक है। पांचवें पाप के रूप में बात करते हैं सिद्धांत के बिना राजनीति। राजनीति में अगर कोई सिद्धांत नहीं है तो उसमें अवसरवादिता, अपॉर्चुनिज्म बढ़ेगा, जो कि जिसका अंतिम लक्ष्य क्या होगा, केवल सत्ता पाना। तो बिना सिद्धांत के बिना अगर राजनीति है तो वह भी एक पाप है। साथ ही साथ अगर कोई व्यक्ति नैतिकता के बिना व्यापार करता है तो उससे क्या होगा, समाज में अविश्वास पैदा होगा, जिससे समाज में अराजकता फैलेगी, तो वह उसको भी एक पाप मानते हैं। इसके अलावा त्याग के बिना पूजा, त्याग के बिना धर्म, सिर्फ वह बोलते थे कि त्याग के बिना जो धर्म है वह एक कर्मकांडीय आधार पर सीमित हो जाता है और जो धर्म का जो मूल होता है ना, कि जो मानव कल्याण करना, वह कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। गांधी जी ने इन सात पापों के माध्यम के जरिए से एक नैतिक व्यवस्था को स्थापित करने की कोशिश की थी। इसके अलावा उनकी विचारधारा को हम उनके कोट के द्वारा भी जानने का प्रयास करते हैं। इस कोट में गांधी जी कहते थे कि पृथ्वी सभी सभी मनुष्यों की ज़रूरतों को पूरी करने के लिए पर्याप्त संसाधन है, लेकिन उसके एक व्यक्ति के लालच को पूरा करने के लिए नहीं। यह जो कथन है गांधी जी के विचारधारा को संदर्भित करता है, जिसमें वह उपलब्ध संसाधन और विकास के मॉडल की बात करते हैं। साथ ही साथ इसमें वह व्यक्तिगत ईमानदारी को भी बताते हैं।
पर्यावरण जैसे कि आज ग्लोबल वार्मिंग की समस्या है, विश्व की जो लाखों प्रजातियाँ हैं वो खतरे के निशान पर हैं। अगर हम आईयूसीएन की रेड लिस्ट की डाटा सूची की बात करें तो उसमें अनेक जो प्रजातियाँ हैं वह विलुप्ति की कगार पर खड़ी हुई हैं। अभी हाल ही में आए हुए कोविड नाइन्टीन जैसे पेंडेमिक, समय समय पर आपदाएँ आती रहती हैं, कहीं लैंडस्लाइड हो गई, कहीं भूकंप आ गए, कहीं बाढ़ आ गई, तो इस तरीके की जो समस्याएँ हैं वह पर्यावरण के अत्यधिक दोहन के कारण होती हैं और इस तरीके के अगर हम दोहन करते रहे तो इस तरीके की समस्याएँ और ज़्यादा आगे बढ़ती जाएंगी। दूसरा, अब एक व्यक्तिगत ईमानदारी को भी बताते हैं इसके माध्यम से, जिसमें एक भ्रष्टाचार आज की एक मुख्य समस्या है, जिसके पीछे अभी क्या है, लोगों के पास सब कुछ प्राप्त करने की एक भूख होती है, जिसके कारण से वह सब कुछ समाज में, और ये आपको पता होगा कि सब कुछ समाज में किसी को प्राप्त नहीं होता। तो इस कोट के माध्यम से गांधी जी एक समावेशी विकास और सतत विकास पर बल देते हैं, साथ ही साथ व्यक्ति को है ना लालच से दूर रहने की सलाह देते हैं। इसके बाद उनका नेक्स्ट कोट देख लेते हैं कि कमज़ोर कभी माफ़ नहीं कर सकते और क्षमा ताकतवर की विशेषता है। इस कोट के माध्यम से गांधी जी बताना चाहते हैं कि किसी भी व्यक्ति का जो चरित्र होता है वह उसके गुणों से व्यक्त होता है। यदि वह धैर्य है, उसके अंदर का साहस है, क्षमा है, प्रेम है, त्याग है, तो वह एक परिपक्व इंसान के रूप में होगा। और जबकि अगर उसके अंतर्गत क्रोध है, लालच है, रोष है या क्रूरता है, तो वह एक कमज़ोर व्यक्तित्व का उसका निर्माण होगा। आज़ादी के अगर हम संघर्ष की बात करें तो गांधी जी ने जो अंग्रेज़ों की क्रूरता थी उसका सामना किस माध्यम से किया? अहिंसा के माध्यम से किया, सत्याग्रह के माध्यम से किया। और वह उस समय की तमाम जनता को बताया करते थे कि जो हम अहिंसा और सत्याग्रह से अंग्रेज़ों का जो सामना कर रहे हैं, ये हमारी कोई कमजोरी नहीं है, बल्कि ये हमारी दृढ़ इच्छा शक्ति को बताता है। यदि आज हम देखें तो प्रतिस्पर्धा, सब कुछ पा लेने की चाह, अपने आप को सर्वश्रेष्ठ दिखाने की चाह समाज में बढ़ती जा रही है। उप-, उपभोक्तावादी संस्कृति समाज में बढ़ती जा रही है, जिससे समाज में सहनशीलता कम होती जा रही है। और जो समाज में जो असहिष्णुता है, व्यक्ति को अपने से छोटे को दबाने की मानसिकता की ओर ले जा रहा है। और गांधी जी के अनुसार ये मानसिकता उसे सर्वश्रेष्ठ दिखाना तो दूर, उसे समाज के सामने बौना या कमज़ोर दिखाती है। इसके विपरीत यदि हम किसी को क्षमा करते हैं ना, तो वह व्यक्ति सुध-, को सुधरने का मौका देता है, और जो कि एक जो क्षमाशील व्यक्ति होता है वह उसके एक मजबूत चरित्र को संकेतित करता है। इसके अलावा उनका नेक्स्ट कोट है जो क्रोध और असहिष्णुता है, जो सही समझ होती है उसके दुश्मन होते हैं, गांधी जी कहा करते थे। सही समझ के शत्रु होने के इसमें देखते हैं कि जो द्वेष व घृणा की उसमें प्रबलता बढ़ेगी अगर उसकी अगर सही समझ नहीं है तो, या उसमें क्रोध और असहिष्णुता अगर ज़्यादा है तो वो उसके अंतर्गत द्वेष और घृणा बढ़ेगी, जिसके कारण से वह चीज़ों को जिस तरीके से समझना चाहिए वो उस तरीके से नहीं समझ पाएगा। साथ ही साथ उसका जो विवेक होगा, जो कि निर्छीर विवेक होता है, वो पूर्णतः उपयोग नहीं कर पाएगा अगर उसके अंदर अगर क्रोध है, असहिष्णुता है तो। साथ ही साथ वह क्रोध और असहिष्णुता की स्थिति में अपने ऊपर से नियंत्रण को खो देगा। व्यक्ति अपने आप जो दूसरे विचार होंगे, जो अपने से इतर दूसरे विचार होंगे, उनको सुनने के लिए वह वंचित हो जाएगा। साथ ही साथ दूसरों के स्वतंत्र जो चिंतन होता है उसको महत्व नहीं देगा, और अगर वह दूसरों के स्वतंत्र चिंतन को महत्व नहीं देगा तो वह उसके स्वयं के चिंतन को भी कोई महत्व नहीं देगा। तो इस तरीके से समाज में अराजकता फैलेगी। साथ ही साथ ये उसका जो मन मस्तिष्क रहेगा वह हमेशा नकारात्मक भाव संचार से प्रेरित रहेगा। तो इसलिए गांधी जी कहा करते थे, जो व्यक्ति क्रोध और असहिष्णुता से है वह उससे सही समझ के दुश्मन है। इसके अलावा गांधी जी कहते थे, एक इंसान अपने विचार का उत्पाद है, वह जो सोचता है वह वही बन जाता है। इसका जो वह कहते थे कि जो व्यक्ति जैसा कार्य करता है जै, जैसी उसकी विचार प्रक्रिया होती है, और जो उसकी जो विचार प्रक्रिया होती है वही उसके एटीट्यूड यानी कि अभिवृत्ति को निर्धारित करती है। इसलिए जो विचार होने चाहिए वह नैतिकता व अंतःकरण के दिशा निर्देशक से नियंत्रित किए जाने चाहिए। जैसे अगर समाज में अगर करुणा का विचार है, व्यक्ति के अंदर अगर करुणा का विचार है, कंपेशन का विचार है, तो समाज में वह समानुभूति लाएगा। जबकि अगर समाज में हिंसा है, क्रोध का विचार है, तो समाज के अंतर्गत वह आपराधिक प्रवृत्तियों को बढ़ावा देगा। आज अगर हम बात करें तो आज उपभोक्तावादी संस्कृति समाज में बढ़ती जा रही है, जिससे व्यक्ति एक मशीन की तरह बन गया है। वह लोगों, दूसरों के धन एवं वस्तुएँ देखकर उसके व्यक्तित्व का निर्धारण करने लगता है। आज जो समाज है वह एक सेल्फ सेंट्रिक यानी आत्म केंद्रित हो गया है। तो इसमें गांधी जी की ये इस विचार की प्रासंगिकता है। इसमें वे कहते थे कि समाज में तार्किक नैतिक सोच को बढ़ाया जाए, जिससे उनके विचार अच्छे होंगे, उनकी तार्किकता अच्छी होगी और इससे एक बेहतर समाज का निर्माण होगा। इसके अलावा वह कहते थे स्वयं को खोजने का जो सर्वोत्तम मार्ग है वह यह है कि अपने आप को अन्य की सेवा में खो दें। इसमें जो गांधी जी बताना चाह रहे हैं कि जो स्वयं को खोजने का अर्थ कोई शारीरिक या मानसिक गुणों, गुणों का पता लगाना नहीं है, बल्कि यह जानना है कि जो मानव, जो जन्म हमें मिला है उस मानव के अस्तित्व का उद्देश्य क्या है। जो मानव का जो अस्तित्व है वह समाज के अस्तित्व पर निर्भर है, क्योंकि यदि समाज में अगर समाज का अस्तित्व नहीं होगा तो वह मानव का भी अस्तित्व नहीं होगा। और समाज में जब सर्वोदय होगा तभी हमारा उदय होगा, हम समाज से अलग नहीं हैं। जो चरित्र की उन्नति तभी होगी जब हम अपने कार्यों का आकलन समाज के संदर्भ में करेंगे। जैसे हमारे अंदर जो मैं के भाव हैं उससे आगे बढ़कर हम हम के भाव को प्रेरित करें। ऐसे हमारे समाज में जैसे हम गौतम बुद्ध को देखते हैं, महावीर देखते हैं, स्वयं गांधी जी को देखिए, उन्होंने अपना जीवन लोगों की सेवा में समर्पित कर दिया।
भारतीय शास्त्रों में भी कहा गया है कि परहित सरस धर्म नहीं भाई, मतलब दूसरों का जो हित करने से बड़ा कोई धर्म नहीं है। आइंस्टीन भी कहा करते थे कि जीवन केवल दूसरों के लिए जीने लायक है। मदर टेरेसा, जिन्होंने अपना जीवन कुष्ठ रोगियों की सेवा के लिए समर्पित कर दिया, तो वह गांधी जी भी यही कहना चाह रहे हैं कि स्वयं को खोजने का सर्वोत्तम मार्ग जो है वह अपने आप को अन्य की सेवा में खो खो देने पर है। इसके अलावा हम आज के समाज में, वैसे तो हम प्रासंगिकता आज देख चुके हैं, लेकिन और प्रासंगिकता के बारे में अगर हम चर्चा करें तो जो सत्य और अहिंसा के जो आदर्श हैं गांधी जी के, वह उनके संपूर्ण दर्शन को रेखांकित करते हैं और आज भी वह मानव जाति के लिए अत्यंत प्रासंगिक हैं। महात्मा गांधी जी की जो शिक्षाएँ हैं आज और अधिक प्रासंगिक हो गई हैं, क्योंकि आज समाज में उपभोक्तावादी संस्कृति बढ़ती जा रही है, लालच बढ़ता जा रहा है, साथ ही साथ व्यापक स्तर पर हिंसा बढ़ती जा रही है और जो हमारी जो भागदौड़ बढ़ी जो लाइफ स्टाइल हो गई है उसका समाधान खोजने के लिए महात्मा गांधी की शिक्षाएँ काफ़ी प्रासंगिक हैं। जो संयुक्त राज्य अमेरिका में जो मार्टिन लूथर किंग हैं, अफ्रीकी गांधी के रूप में जाने जाते हैं, दक्षिण अफ्रीका में जो नेल्सन मंडेला हैं, म्यांमार की जो आंग सान सू की हैं, इन लोगों ने नेतृत्व में कई उत्पीड़ित समाजों के लोगों को न्याय दिलाने हेतु गांधीवादी विचारधारा को सफलतापूर्वक लागू किए जाने का आग्रह यूएन से किया है। इसके अलावा जो दलाई लामा ने भी कहा कि आज जो विश्व शांति और विश्व युद्ध, आध्यात्म और भौतिकवाद, लोकतंत्र और अधिनायकवाद के बीच एक जो बड़ा युद्ध चल रहा है, इन बड़े युद्धों में लड़ने के लिए ये ठीक होगा कि समकालीन समाज गांधीवादी दर्शन को अपनाए। गांधीवादी जो विचारधारा है आज तो प्रासंगिक है ही, जैसे जैसे समय बीतेगा उसकी प्रासंगिकता और बढ़ती जाएगी, चाहे वह पर्यावरण का मुद्दा हो, चाहे अंतर्राष्ट्रीय शांति का मुद्दा हो, चाहे वह उपभोक्तावादी संस्कृति को समाप्त करने का मुद्दा हो। इसके अलावा हम गांधी जी के जंतर के बारे में देख लेते हैं। गांधी जी ने एक जंतर दिया था पूरे सभी समाज को। उन्होंने कहा था कि जब भी मुझे संदेह हो, तुम्हें संदेह हो या तुम्हारा अहम तो एरोगेंस तुम पर हावी होने लगे, तब तो ये कसौटी अपनाओ। वे कहते थे जो सबसे गरीब और कमज़ोर आदमी जो तुमने अपनी ज़िंदगी में देखा है उसकी शकल याद करो और अपने दिल से पूछो कि जो कदम उठाने का तुम विचार कर रहे हो वह उस आदमी के लिए कितना उपयोगी होगा, क्या उससे कुछ लाभ पहुंचेगा, क्या उससे वह अपनी ही जीवन और भाग्य पर कुछ काबू पा सकेगा, यानी क्या उसने उन करोड़ों लोगों को स्वराज मिल सकेगा जिनके पेट भूखे हैं, आत्मा अतृप्त है। तब तुम देखोगे कि तुम्हारा संदेह मिट रहा होगा और तुम्हारा अहम समाप्त हो जा रहा होगा। तो इस गांधी जी के जंतर के साथ हम अपना ये सेशन समाप्त करते हैं। गांधी जी का व्यक्तित्व इतना विराट है कि उनको एक सेशन में उनकी विचारधारा को नहीं बताया जा सकता। इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। Please stay tune and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.